हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I think सब लोग अच्छे होंगे। चलिए, तो जैसा कि थंबनेल पर आपको दिख रहा होगा कि CPCT सितंबर 2022 में जो अभी पेपर हुआ था 17 और 18 सितंबर को, उसमें ऑब्जेक्शन के फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। ऑब्जेक्शन क्या है, यानी काफी स्टूडेंट के डाउट थे। डाउट ये थे क्या क्या सर मतलब हमारा जो CPCT में एक या दो नंबर से पेपर रुक गया है, तो मल्टीपल स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे, सर क्या हमारा एक नंबर बढ़ सकता है। तो आज के वीडियो में ये जानेंगे क्या आपका CPCT सितंबर 2022 में जो पेपर हुआ है एक या दो नंबर से रह गया है, इस बात पे चर्चा करेंगे। साथ ही साथ में क्या आपकी शिफ्ट में भी कोई ऐसा प्रश्न या फिर ऐसे क्वेश्चन थे जिसकी वजह से आपके नंबर इंक्रीज हो सकते हैं, तो इस बात पर मेन चर्चा रहने वाली है। और कैसे हम इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं जैसे हमारा नंबर इंक्रीज हो जाए। तो ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए है जिनका इस एग्जाम में मतलब उन सभी स्टूडेंट के लिए जिनका CPCT सितंबर 2022 एग्जाम क्वालिफाई हो गया है या फिर नहीं हुआ है, सभी स्टूडेंट के लिए रिलेवेंट है। कैसे, जिनका नहीं हुआ है उनका एक या दो नंबर थोड़ा सा काम, एक दिन की मेहनत है, अगर इस पे आप काम कर लेंगे तो आपका जो एक या दो नंबर का जो गैपिंग है वो फुलफिल हो सकता है। बाकी जिन स्टूडेंट का निकल चुका है तो उनसे उनका एडवांटेज क्या है, उनको बेनिफिट क्या है, उनको बेनिफिट ये कि आपका जो भी स्कोर आया है उससे एक या दो नंबर बढ़ भी सकते हैं। सिंपल वन डे की मेहनत करनी है। या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हैं जो स्टूडेंट क्वालिफाई हो गए हैं कि आपकी एक दिन की मेहनत की वजह से जो आपके फ्रेंड्स जो बगल में बैठ के पेपर दे रहे थे उनका एक नंबर इंक्रीज हो सकता है आपकी मेहनत की वजह से। तो ये सिंपल सा उन स्टूडेंट के लिए कि आप अगर एक दिन मेहनत कर लेंगे तो हो सकता है आपका भला ना हो लेकिन दूसरे का भला हो जाए, बस एक दिन की मेहनत है और आपका भी होगा। अगर आप कहीं ना कहीं करेंगे तो आपका नंबर इंक्रीज होगा, जब सबका होगा तो आपका भी होगा। क्लियर? तो आज जो हमारा ऑब्जेक्शन फॉर्म है CPCT का जो अभी पेपर हुआ था उसके स्टार्ट हो गए हैं। अब इस वीडियो में समझिए कैसे हम क्वेश्चन पर आपत्ति मतलब जता सकते हैं कि हाँ इस क्वेश्चन में हमें प्रॉब्लम है। तो अगर आप वेबसाइट पे जाके विजिट करोगे तो वेबसाइट पे आपको प्रॉपर दिख जाएगा कि ऑब्जेक्शन फॉर्म का डिटेल कंप्लीट लिखा हुआ है, उस डिटेल के माध्यम से कंप्लीट देख सकते हैं। अब ये डिटेल क्या है, जैसे इंपॉर्टेंट डेट्स में अगर मैं बात करूं तो आज अभी जो डेट है ना 21 सितंबर, यहां से ऑब्जेक्शन फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं और 23 यानी 23 तारीख लास्ट डेट है। क्लियर? विंडो नोटिस में भी लिखा है कि objection window open for CPCT help 17 and 18 September, last date for objection registration is 23 September click here, यहां पर क्लिक करके आप सीधा, या तो यहां से आप क्लिक करके सीधा ऑब्जेक्शन फॉर्म की आपत्ति कर सकते हैं। अब इस ऑब्जेक्शन की फॉर्म पर आपत्ति जाने से पहले आप करोगे क्या, पहले वो समझ लीजिए। तो थोड़ा सा जैसे आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो करंट अपडेट के नीचे आपको ये जो चारों पेपर अभी रिसेंटली हुए हैं, 17 first and second and 18 first and second shift, चारों पेपर है, पहले चारों को प्राइमरी रूप से डाउनलोड कर लीजिए। सबसे पहला काम तो ये है, जैसे डाउनलोड कर लोगे फिर आप जिस शिफ्ट में बैठे थे, जिस शिफ्ट में आपने पेपर को अटेम्प्ट किया था, उस शिफ्ट के पेपर को ओपन करना है और हर क्वेश्चन को ऑब्जर्व करते हुए जाना है कि आपने जो पढ़ा है उस आधार पर सीपीसीटी ने जो मार्क लगा, जो आंसर लगाए, क्या वो सही है, वैलिड है, इनवैलिड है, इन सारी चीजों पर चेकआउट करना है, मतलब चेक करना है कि सही है कि गलत है। हाँ, जिस क्वेश्चन में आपको आपत्ति लगे तो पहले तो आप गूगल सर्च कर लीजिए वो क्वेश्चन को कि हाँ आपने कंप्लीट पढ़ रखा है, हो सकता है आपने गलत पढ़ रखा हो, शायद वहां पर सही दिया हो, ऐसा भी हो सकता है, सभी चांस है भाई, कोई दिक्कत वाली बात, मतलब सुना है कभी कभी हो जाता है हमसे, आपने कुछ नोट्स कहीं से रेफर किए हैं, वहां पे गलत लिखा हो, यहाँ पर कुछ सही है, तो उसे आप गूगल कर लीजिए। फिर भी आपको लग रहा है कि बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है, मेरा नंबर सभी के पास है, आप मुझसे पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। सर ये शिफ्ट का, इस डेट का ये क्वेश्चन है, इसमें आपत्ति का मुझे लग रहा है कि ये शंका ही डाउट है, तो वो मैं चेक कर लूंगा। आज और कल बैठ के पूरे दिन हम काम करेंगे इन्हीं चारों पेपर पर। आप भी काम करिए, मेरे बाकी स्टूडेंट भी काम कर रहे हैं, तो डेफिनेटली हम कोई ना कोई निष्कर्ष जरूर निकालेंगे और हो सकता है काफी शिफ्ट में, मतलब मल्टीपल शिफ्ट में क्वेश्चन जो नंबर है वो इंक्रीज हो जाए। अब बात ये आती है सर क्वेश्चन का कलेक्शन हो गया कि इस डेट में, इस शिफ्ट में इस नंबर का क्वेश्चन है जिस पर हमें ऑब्जेक्शन फॉर्म फिलअप करना है, ये डिसाइड हो। पहले तो डिसाइड कर लो, पूरा एक बायोडाटा बना लो, बायोडाटा मतलब पूरी लिस्टिंग कर लो कि इस क्वेश्चन में ये आपत्ति है, ये हमें रेफरेंस देना है कि इस आधार पर हम बोल रहे हैं कि ये क्वेश्चन गलत है, तो ये सारी चीज हमें निकालनी होगी। जैसे हम निकाल लेंगे, अब आती है बात सर ऑब्जेक्शन हम लगाएंगे कैसे। तो ऑब्जेक्शन लगाने का एक तरीका, सीधा आप क्लिक here कर दीजिए, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहां से सीधा आप आईडी पासवर्ड डाल के सीधा कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते तो कुछ स्टेप है, जैसे गूगल क्रोम कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिए, ब्राउजर ओपन करोगे उसके बाद सीपीसीटी टाइप करिए और सीपीसीटी पहला ही सीपीसीटी होम के नाम से यूआरएल आएगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक जैसे ही करोगे आपके सामने सीपीसीटी का होम पेज आ जाएगा, डैशबोर्ड आ जाएगा, उसमें रजिस्टर्ड now, जो आपका रजिस्टर्ड एग्जिस्टिंग यूजर है उस पर आप क्लिक कर दीजिए, रजिस्टर्ड now existing user पर, या फिर जो क्लिक here है वहां पे क्लिक कर दीजिए, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से सीधा चले जाइए। तो कैंडिडेट लॉगिन का आपका विंडो सामने आ जाएगा। इसमें आपके पास जो यूजर आईडी पासवर्ड है, जो आपने एग्जाम दिया था, उसे यूजर आईडी पासवर्ड को डाल दीजिए, सीधा लॉगिन कर लीजिए। जैसे आप लॉगिन करोगे, लॉगिन करते ही आपके सामने ये विंडो रिप्रेजेंट होगी। इसमें रजिस्ट्रेशन फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म के बगल से राइट में एक नया टैब आ रहा है जिसका नाम है ऑब्जेक्शन फॉर्म। सीधा आप इस ऑब्जेक्शन फॉर्म पे क्लिक कर देना। क्लिक जैसे ही करोगे इस ऑब्जेक्शन फॉर्म में ऐसा विंडो आपके सामने रिप्रेजेंट होगा। यहाँ पर प्लस साइन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप प्लस साइन पर क्लिक करोगे ऑब्जेक्शन फॉर्म की डिटेल आपके सामने रिजल्ट रिप्रेजेंट हो जाएगी। जैसे इसमें ऑटोमेटिक आपकी डिटेल्स ऑटोमेटिक फिलअप होती है। आपको क्या करना है, अपनी जो डेट एंड शिफ्ट है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको अपना क्वेश्चन आईडी सेलेक्ट करना है। क्वेश्चन आईडी जैसे मैंने यहाँ पर विंडो रखी भी है, जैसे जो भी क्वेश्चन आपको डाउट में लग रहा है उसका सिलेक्शन कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर नहीं चलेगा, हर क्वेश्चन का नंबर के साथ उसका आईडी होता है, वो आईडी हमें सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर नंबर से काम नहीं चलेगा। बाकी जो भी आपका हमारे द्वारा जो भी सजेशन है, हम इस आधार पर बोल रहे हैं कि ये क्वेश्चन गलत है, आपने गलत लगाया, साथ ही साथ में उसका जो रेफरेंस की कॉपी है वो भी आपको प्रोवाइड करनी होगी, वो भी आपको देनी होगी, चाहे तो वो टेस्ट फॉर्म में हो, चाहे फिर आपका कैसे भी पेज में हो, जैसे भी आपको लगाना है। साथ ही साथ में उस कॉपी को यहाँ पर अपलोड कर दीजिए। कहाँ पर? यहाँ पे अपलोड कर देंगे। अपलोड करते ही हमारा ऑब्जेक्शन फॉर्म सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर सबमिट कर दीजिए। सीधा आपके सामने ये सबमिट वाला बटन है, यहाँ पर आप सीधा क्लिक करके सबमिट कर दीजिएगा। मल्टीपल क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। प्लस साइन पर जाके फिर से एक और क्वेश्चन का सिलेक्शन कर लीजिए, फिर दूसरा ऑब्जेक्शन लग जाएगा। तो जितने क्वेश्चन पे लगाएंगे, लेकिन क्वेश्चन ऑब्जेक्शन लगाने से पहले डिसाइड तो कर लो कि एक्चुअली में किस क्वेश्चन पर लगाना है। बाकी आप काम करिए, जो लग रहा है कि उसके लिए मैं बैठा हूं, आप मुझे वेरीफाई कराइए, मैं बता दूंगा ऑब्जेक्शन लगाना है कि नहीं लगाना। बाकी आपको लगता है कि आपका पेपर मतलब ऑब्जेक्शन से भी उम्मीद मतलब खाली चली जाती, और मेरी पर्सनल राय ये है, अगर मैं पर्सनल देना चाहूँ कि आपको लग रहा है कि एक या दो नंबर से आपका पेपर रह गया है, तो दो रास्ते निकलते हैं, या तो हम रिजल्ट का वेट करें या फिर हम अभी से स्टडी स्टार्ट कर दें। तो मेरी राय ये है कि आप अभी से स्टडी स्टार्ट कर दो। इनकेस अगर आपका नंबर बढ़ भी जाता है तो ये जो स्टडी है वो आगे जो आप टारगेट सेट कर रहे हो उसके लिए कहीं ना कहीं काम आएगी। अगर नहीं निकलता तो हम पढ़ तो रहे ही हैं अगले एग्जाम के लिए, तो वो एडवांटेज ऑलरेडी है। क्योंकि इसका लॉस यहाँ पर हो जाता है, क्योंकि अगर आप रिजल्ट का वेट करेंगे तो रिजल्ट का वेट लगभग लगभग 18 से 19 दिन में आता है रिजल्ट आपका। अब 18 से 19 दिन को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो लगभग 7 से 8 अक्टूबर का रिजल्ट का आप टेंटेटिव डेट मान सकते हैं। तो 7 से 8 अक्टूबर तक अगर आप बैठे रहेंगे तो कम से कम आप 20 दिन का जो 18-19 दिन का समय आपने खराब कर दिया। अगर आप इस दिन में स्टडी करते तो मेरे अकॉर्डिंग आप 50% सिलेबस खत्म कर जाते इसी दिन के अकॉर्डिंग। तो अगर आप 50% कर जाएंगे तो मेरा मानना है कि अभी से स्टडी करो और आगे जो होगा रिजल्ट में वो हम बता देंगे। ऑब्जेक्शन फॉर्म करके सीधा स्टडी में लग जाइए, सही होगा गलत होगा वो रिजल्ट में पता चल जाएगा।
अब अगर आपको लग रहा है कि आपके पास कोई भी रिसोर्सेस नहीं है तो BSI academy का एक स्पेशल बैच है संकल्प 6.0, जो CPCT नवंबर 2022 एग्जाम ओरिएंटेड है, जिसमें हम आपको सब कंप्लीट सिलेबस कराएंगे। वीडियो और PDF के द्वारा वीडियो लाइव रिकॉर्डेड दोनों रहेंगी हमारे। इसके साथ साथ लाइव एक्स्ट्रा सेशन भी होंगे, टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी होंगे, ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी होंगे। कंप्लीट पूरा एक प्लान होता है, उस प्लान के तहत हम कहीं ना कहीं आपके साथ इस जर्नी को तय करते हैं। क्लियर? तो I think आपको समझ में आ गया होगा। बाकी कोई डाउट, कोई भी क्वेरी है तो मेरा नंबर आप सभी के पास है, व्हाट्सएप नंबर, आप उस पर मुझसे पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तब भी चलेगा। यानी डाउट आपके मन में नहीं रहना चाहिए। लेकिन अगर आप एक दो मन का डाउट कर रहे हैं तो भाई स्टडी स्टार्ट कर दो, वेट ना करें। वेट करेंगे तो कहीं ना कहीं आपका लॉस ज्यादा हो जाएगा। बाकी किसी CPCT वालों का तो लॉस है नहीं, लॉस कहीं ना कहीं आपका ही है। क्लियर? चलिए तो फिर मैं मिलूंगा आपको एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया, राधे राधे।